आज बनाने वाले हैं copper sulfate crystals तो उसके लिए आपको क्या करना है पानी लेंगे preferably गर्म पानी और उसके अंदर copper sulfate salt dissolve करेंगे हमें salt इतना dissolve करना है कि वो dissolve होना बंद हो जाए maximum salt dissolve करने के लिए हम उसे गर्म कर सकते हैं गर्म करने के बाद उसकी dissolving capacity बढ़ जाएगी और हमारे पास आजाएगा एक super saturated solution यानि कि अब इसके अंदर और salt dissolve नहीं हो सकता है तो अगर हमारे पास copper sulfate का super saturated solution आ गया है तो आप उसके अंदर एक thread डाल कर उसे रख देंगे और कुछ दिन बाद आप देखेंगे कि आपके beautiful और shiny crystals ready है